वेलकम बैक तो मैं चैनल तो आज की वीडियो में में शेयर करेंगी सूरजकुन मेले का व्लॉग और यह इंटरनेशनल लेवल पर मिला लगता है यहां पर बहुत सारे कंट्रीज के स्टॉल्स होते हैं उनकी कल्चर उनकी जो भी स्पेशल चीज़े उस तीजों का स्टॉल्स और अगर आप सीनिय सेटिजन हो या फिर आपके बास कोई स्कूल आइडिय है तो आपको 50% आफ पे मिल जाएगा और अपकी बार का जो थीम था वो हिमाचल परदिश था हर साल कुछ न कुछ थीम होता है और जो भी स्टेट का थीम होता है उसका कल्चर बहुत अच्छे से यहां पर रिप्रेजेंट करा जाता है और इस बार हिमाचल परदिश इसका थीम था और हम सब को पता है हिमाचल बहुत सुन्दर स्टेट है पर यहां पर मेले में हिमाचल का कुछ भी जलक नहीं लग रहा था और हर साल जो भी थीम होती है उस पर मेले में डेकुरेशन होत और बहुत सारे इंटरनेशनल स्टॉल्स जो लगते थी दुकाने जो लगती थी वह बहुत कम थी और भीड भी बहुत कम थी पपलिक इस बार बहुत जादा कम थी और जिससे भी पूचा जो भी मेरे जनने वालों में गया हुआ था और उनसा पने बुला कि लाइक बोरिंग होता है बट इस बार वो भी नहीं है यह दो चार इंडरनेशनल स्टॉल्स लगे वे थे मैंने क्लिप्स डाल दी है में तो व्लॉगिंग करने का भी मन नहीं हो रहा था क्योंकि कुछ ऐसा इंट्रस्टिंग था नहीं कि मैं शूट करके आपको दिखाऊंग यह सारे नौरमली इनको आप कैप्चर करना चाहते हो बट इस बार कुछ भी ऐसा नहीं लगा कि कुछ आप शूट करो या फोटो लो हाडली मैंने 6-7 फोटो लियोंगे अपने और उसे जाधा नहीं लिए और क्योंकि कुछ थाई नहीं ऐसा कि कोई उस चीज को शूट करें या रिकॉर्ड क बस इस तरह की स्टॉल्स लगे वे थे आप देख सकते हो और अभी तीन से चार बज़े थे जब मैं यह वीडियो शूट कर रही थी इस टाइम भीड नहीं थी और मैं पहले भी आ चुकी हूं चार पार साल से मैं हर साल आते हूं और तो वहां पर लाइक यहां पर बहुत ज हो गई तो चौदा तारिक वेलेंटाइन डे था उस दिन भी दैसे रहती है बिर मैं इस टेट पे भी आई थी बट इस टेट पे थाई नहीं कुछ भी तो इस बार का मझे लगता है सबसे बेकार मेला लगा है तो लाइक बस एक टाइम पास हो गया और कुछ एंजॉयमेंट तो हुआ नहीं तो यहां पे कई सारे स्टॉल्स थे जिन पे हैंडमेट समान मिलता है जो कि काफी इंटरस्टिंग दिख रहते लग रहते हैं और यह सारे डिफरेंट शेप्स में बैग थे जूट के रसी से होते हैं आई थिंग यह कोई ट्रस्ट था उसका स्टॉल था यह और यहां पे हैंडमेट स्लीपर्स वगएरा भी मिल रही थी यह वेस्ट पेंगाल का पूरा स्टॉल था और यह सारे बैग्स वगएरा इस तरह के जैपुरी तो मिल जाते हैं नॉर्मल और यह हर साल इनके स्टॉल्स होते हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं सुन्दर लगत यहां पे रियल पल लिख रखा था इन्होंने पर जो इनके पास पीछे जूल्डी थी वो मुझे 50 रुपीज वाली लग रही थी और फ्रेंट पे कुछ दो-चार ही आइटम अच्छी लग रहे थे अधर्वाइस पता नहीं मुझे अजीब से दिख रहे थे और यहां पे से क कपड़े थे तो कपड़े ठीक हैं पर इनके प्राइस बहुत जादा होता है क्योंकि मेली का भी चार्ज काफी होता है तो उसके कोर्डिंग प्राइस भी जादा ही होता है यह हैंडमीड पेंटिंग्स बगेरा बनी हुई थी यहां पे कड़ाई करके निडिल वर्क यहां पर पूरे मेड पेंटिंग्स थी भगवान की और फूर बहुत अच्छी चेसी और बोगी अई कोस्ली भी थी पर है मेहनत लगती है तो पैसे जादा ही होंगे तो इस तरह के पीटिंग्स वगरा थी यहां पकी बनी वी और यहां पे बहुत सारी डिफरेंट करेंगर आप चाहते हो जाना और जाओ आप मजा आएगा एंज्टोाइ कर सबढ़ σας कोगे अगर आप विजिट कर आई हो तो आप नहीं चैने समय निचर्ड में कैसा लग आ पनी कभी सूरज कूण भील हम specifically तो उस व किमेंट मेरे साथ शेयर करना in stop तक के लिए बाई और इस वीडियो को लाइक कर देना प्लीज और शेयर भी थैंक यू